I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
Well hello friends, welcome back to my channel. और आज मैं इस वीडियो पे आपको Unboxing और Review देने वाला हूँ Thomson का वॉशिंग मशीन। तो ये 6.5 KG का वॉशिंग मशीन है और इसका मॉडल नंबर भी नहीं पता मुझे। तो यहाँ पे ऐसे ही लिखा था Thomson 6.5 KG washing machine और मैं इसको फ्लिपकार्ट से ऑर्डर दिया सेवन थाउजेंड वन हंड्रेड रुपीज़ पे। तो अगर आप कोई दूसरा ब्रांड देखते हो तो आपका मिनिमम नाइन थाउजेंड फाइव हंड्रेड देना ही पड़ेगा, जैसे Samsung और एल जी वो सब। और मैंने पहले एक Samsung का ऑर्डर किया था तो उसका प्राइस था नाइन थाउजेंड फाइव हंड्रेड और उसमें प्रॉब्लम था कि एक व्हील टूटा हुआ था और वो मैं अमेजोन से ऑर्डर किया था। अमेजोन में रूल होता है जब डिलीवरी वाला बंदा आता है तो उसको चेक करना पड़ता है पूरा प्रोडक्ट ओके है कि नहीं, बट जो व्हील था वहाँ पे वो व्हील टूट के निकला हुआ था और वो बंदा ऐसे ही चिपका के भाग गया। मतलब जो प्रोडक्ट फिर से ले जाना पड़ता है उन लोग का झमेला होता है, इसलिए वो लोग ऐसे ही भाग गया और बोला कि प्रोडक्ट ठीक है। तो उन लोगों का भरोसा कभी मत रहिए, खुद पूरा प्रोडक्ट का इंस्पेक्शन कीजिए, नहीं तो बाद में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हुआ वो प्रोडक्ट रिटर्न करने में और प्रोडक्ट रिप्लेस नहीं हुआ क्योंकि वो प्रोडक्ट स्टॉक में नहीं था। मुझे ये प्रोडक्ट का रिफंड लेना पड़ा जो Samsung का था। तो Samsung का ज़्यादा बेटर था, लुक्स का बात करो, बिल्ड क्वालिटी Thomson से बेटर ही था। तो अब फिर से मैंने ऑर्डर किया ये फ्लिपकार्ट से Thomson का। तो इसका रिव्यू देखा था, सब रिव्यू इसमें अच्छा था, इसलिए मैंने ये ऑर्डर कर दिया। यहाँ पे मैं आपको दिखा रहा हूँ वॉशिंग मशीन फुल इसको कैसे यूज़ करते हैं। तो वॉशिंग मशीन का इतना रिव्यू होता ही नहीं है क्योंकि ये सेमी ऑटोमेटिक है। अगर ऑटोमेटिक होता है तो वहाँ पे वो पूरा इलेक्ट्रॉनिक पार्ट्स हो जाता है। ये एक इलेक्ट्रिकल सिस्टम है, यहाँ पे बस मैनुअली होता है, करंट ऑन ऑफ, मोटर का स्विच ऑन होता है, दो साइड में घुमाता है, टाइमर होता है। यहाँ पे उतना कुछ हैवी इलेक्ट्रॉनिक पार्ट्स नहीं होता, एकदम सिंपल होता है। बट यहाँ पे एक ही प्रॉब्लम होता है कि आपको जो ड्रायर का सिस्टम होता है, एक में आपको धोना है फिर से आपको निकाल के ड्राई में रखना है। अगर फुल ऑटोमेटिक होगा तो वो काम आपको नहीं करना पड़ेगा। फुल ऑटोमेटिक में आपको प्राइस भी डबल पे करना पड़ेगा, फिफ्टीन थाउजेंड मिनिमम चला जाता है सिक्स पॉइंट फाइव के जी का। ये सेमी ऑटोमेटिक ले लिया और first time washing machine use कर रहे हैं, पहले कभी नहीं किया, इसलिए मैंने ये लिया Thomson का। सो गाइस यहाँ पे देख लीजिए प्रोडक्ट आ गया और ये फ्लिपकार्ट से डिलीवर हुआ। फ्लिपकार्ट का जो एग्जीक्यूटिव है वो डिलीवर किया और वो लोग ये अनबॉक्स करते हैं और आप पूरा प्रोडक्ट चेक कर लीजिए। अगर कोई क्रैक है हल्का फुल्का तो उसको ओटीपी मत दीजिए, आप डायरेक्ट कॉल कीजिए कस्टमर केयर को। तो पहले मेरा प्रॉब्लम हुआ था, वो लोग बोलते हैं प्रोडक्ट अच्छा है आप रिप्लेस कर सकते हो, वैसा कुछ नहीं होता। आपको पूरा फुल प्रोडक्ट देखना है, अगर कोई क्रैक है तो आप फंस जाओगे बाद में, ओटीपी मत दीजिए पहले पहले। तो यहाँ पे देख लीजिए अभी मैं इसको यूज़ करना स्टार्ट कर दिया। तो यहाँ पे मैंने जीन्स का पैंट, टी शर्ट और एक हाफ पैंट रख दिया। तो इसको सर्फ में डुबा के रख दिया था अराउंड टेन मिनट पहले। तो यहाँ पे है ये इनलेट पाइप, तो ये इनलेट पाइप है यहाँ से आ रहा है। यहाँ पे देख लीजिए इसमें कुछ ऐसा टाइप है पाइप।
तो यहाँ पे आउटलेट पाइप भी होगा, तो ये सब आपको अंदर ही मिलता है वॉशिंग मशीन का। तो यहाँ पे है आउटलेट पाइप, एक बार देख लीजिए, ये बेसिन का अंदर जाता है। यहाँ पे जेंटल वॉश, ड्रेन और हैवी वॉश है। तो ड्रेन करने से सब पानी चला जाता है और जेंटल और हैवी वॉश में आपका वॉशिंग मशीन ऑन होता है। मतलब हैवी वॉश आपको चाहिए जीन्स का पैंट, ये सब ब्लैंकेट टाइप चीज़ के लिए, मतलब हैवी सामान के लिए। और छोटा मोटा कपड़ा है तो आप जेंटल वॉश दे सकते हो। तो हैवी वॉश में ज़्यादा स्पीड में, मतलब ज़्यादा पावर में घूमता है मोटर। तो यहाँ पे ये टाइमर है, मतलब इसको आप स्विच भी बोल सकते हो। ये ओवन टाइप का है। और यहाँ पे देख लीजिए, ये एक बार लेफ्ट एक बार राइट घूमता है। तो टाइमर मैंने ऑन कर दिया। अभी जेंटल मोड पे है इसलिए परफेक्टली काम नहीं कर रहा है। तो अभी मैं वॉइस ओवर कर रहा हूँ इसलिए साउंड नहीं आ रहा है, ओरिजिनल जो वॉशिंग मशीन का साउंड है। तो यहाँ पे और एक है, इसको बोलते हैं ड्रायर। तो ये सेमी ऑटोमेटिक है इसलिए यहाँ पे ड्रायर है। सो गाइस यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ पे जो कपड़ा है इसमें थोड़ा पानी गिरा के फिर आपको ड्रायर पे डालना चाहिए, नहीं तो काफ़ी वेट काफ़ी हैवी रहता है। तो यहाँ पे ये बकेट टाइप है, तो इसमें आप कपड़ा रख के छत पे जा सकते हो। मतलब ये चीज़ अच्छा दिया। Samsung में मैंने देखा था एक हल्का लीड टाइप दे दिया था, वो बेकार लगा था। यहाँ पे हैवी वॉश कर दिया क्योंकि जीन्स का पेंट है, अभी परफेक्टली काम कर रहा है, क्योंकि जेंटल वॉश पे जीन्स पेंट अच्छा काम नहीं करता। यहाँ पे देख लीजिए कैसा घूम रहा है। तो इसमें जितना मैल है मैक्सिमम निकाल ही दिया। तो ये होने का बाद आपको करना पड़ेगा ड्राई। सो गाइस यहाँ पे देख लीजिए कैसे घूम रहा है। और फ्लिपकार्ट का जो एग्जीक्यूटिव है, मतलब अमेजोन में भी वो लोग उल्टा उल्टा बात बोलते हैं, बोलते हैं कि टेक्नीशियन आएगा चेक कर देगा, बट यहाँ पे नहीं था, सब प्रोडक्ट में नहीं होता, वो मैक्सिमम टीवी पे होता है। तो ये प्रोडक्ट पे वो सब नहीं है, वॉशिंग मशीन पे होता ही नहीं है। मुझे बोला कि यूज़ मत करो आएगा, फिर मैंने देखा वो फ्लिपकार्ट में कोई नहीं था, मतलब कुछ लिखा नहीं था आने का, तो मैं इसको यूज़ करना स्टार्ट कर दिया। यहाँ पे ये ड्रायर है, तो यहाँ पे मैंने रख दिया सब और ये घूम रहा है। तो ये जब घूमता है बहुत ज़्यादा वाइब्रेशन करता है पूरा मशीन। तो यहाँ पे देख लीजिए, और मतलब पानी भी निकल जाता है। तो अगर फुल ऑटोमेटिक होता है तो ये चीज़ एक ड्रम में ही होता है और साइज कम में हो जाता है फुल ऑटोमेटिक। यहाँ पे सेमी ऑटोमेटिक है और जगह बहुत ज़्यादा लगता है और इतना परफेक्ट लुक नहीं आता है जैसे फुल ऑटोमेटिक में एक अच्छा लुक आता है, प्रीमियम लुक। तो यहाँ पे देख लीजिए कैसा घूम रहा है। तो जीन्स का पेंट है इसलिए ऐसा हो रहा है, अगर हल्का कपड़ा होता है तो इतना वाइब्रेशन करता भी नहीं है आपका वॉशिंग मशीन। तो यहाँ पे एक बार देख लीजिए कितना सेक हो रहा है। सो गाइस यहाँ पे देख लीजिए, अभी मैंने इसको ऑफ कर दिया और यहाँ पे जो कपड़ा है, मतलब यहाँ से आप कब इतना सूखा देगा कपड़ा को कि आप यहाँ से पानी नहीं निकाल सकते, बट आपको ये धूप में देना ही पड़ेगा क्योंकि थोड़ा तो गीला रहेगा ही, इतना हंड्रेड परसेंट कैसे होगा। तो इसको आपको देना ही पड़ेगा लास्ट में धूप में, और मतलब पानी पूरा निकाल देता है। तो इतना ड्राई किया, काफ़ी अच्छा लगता है ये चीज़ पूरा ड्रायर में। और ये ड्रायर आपका मर्जी, आप यूज़ नहीं भी कर सकते हो, आप ऐसे हाथ से पानी निकाल के आप डायरेक्ट धूप में लगा दीजिए अगर धूप ज़्यादा है तो, इसका कोई ज़रूरत नहीं है बिजली ज़्यादा खर्चा करने का। तो आप डायरेक्ट वॉशिंग मशीन में वॉश कीजिए, धूप में लगा दीजिए।
सो गाइस अभी आता है इसका कॉन्स। तो यहाँ पे कॉन्स क्या है, तो यहाँ पे जो वायर है, जो मेन प्लग का वायर है वो काफ़ी ज़्यादा छोटा है, मतलब इतना छोटा दे दिया वो वायर, उसके लिए प्रॉब्लम होता है। इतना छोटा देना नहीं चाहिए, मिनिमम और बड़ा देते और हाफ मीटर लंबा कर देते। यहाँ पे मुझे एक्सटेंशन यूज़ करना पड़ रहा है, आप देख सकते हो इतना मतलब बेकार लगता है ये चीज़। थोड़ा वायर को बड़ा देते और हो जाता, ये एक प्रॉब्लम है इस वॉशिंग मशीन का। सो गाइस मैं यहाँ पे वीडियो एंड कर रहा हूँ। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए और कुछ पूछना है तो कमेंट कीजिए। सो बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे।
Not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. I guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.